चात्र अपनी गख्षा में आज हम पाठ्य पुस्ता का ध्यन आरम करते हैं हमारे ग्रामर की बिंदु हुए तो चंद हुए चंद के बाद संदियां हुई संदियों की बाद अब हम एक दो पाठ्य पुस्तक के अध्यन करना चाहते हैं अध्यापन करना चाहते हैं तो क्योंकि ग्रामर की अन्य एक दो पाठ्य होने के बाद फिर आरम करेंगे तो इसी कड़ी को आगे बढ़ाते हुए दोस्तों हम पाठ्य पुस्तक क पहला पाठ आप देख रहें कि मंगलाचण पाठे पुस्तक को थुदा ध्यान रखें कि मेरा आप से निवेदन है कि पुस्तक को खोल करके अपने सामने रखें प्रत्यक लाइन को देखें और देखने के बाद अध्यान करें थुदा सा जो पाठे पुस्तक का पढ़ाने का वो प्रोजेक्टर है उसमें थोड़ी सी समस्या है तो कि वो अपलवद नहीं है बोड़ पर हम लिखा नहीं सकते हैं इसलिए चात्रो अपनी पाठे पुस्तक को खोल करके पहला पाठ पाठ का नाम है मंगलाचणम एक वार आप देख सकत हैं आठेक और पाठेक का नाम है मंगलाचण जात्रो मंगलाचण कार्थ होता है सुब विचार सुब प्रार्थना शुब निवीधन यानि हम जो कोई भी कार्य आरम करते हैं तो सबसे पहला अमारा कार्य होता है मंगलाचण करना तो हम मंगलाचण करते हुई पहले पाठ को आरम करते हैं और पहले पाठ का प्रथम पाठ का नाम है चात्रो मंगलाचणम यानि पार्ट एक चात्रो मंगलाचरण में हमारी पहले पार्ट में बेद बेद से लिया गया है रिगवीद यजुरवीद सामवीद अर्थवीद बेदों की संख्या होती है चात्रो हमारा पहला पार्ट बेदों से लिया गया है वैदिक पार्ट है इस वैदिक पार्ट को आरम करने से पहले मैं आपसे थोड़ा अन्रोद करूंगा कि समझाना जाऊंगा कि इस पार्ट में क्या भूमिका दी हुई है किस प्रकार से इसको लिया गया है तो पहला पार्ट है मंगला चान और लिया गया है बेदों से और बेद इसे कहते हैं प्राचीन एक लिखित रचना है धार्मी ग्रंत है जिसे हम बेद कहते हैं बेद सब्सवत की उत्पत्ति बिद्धधातू से हुई है भी थ्थान निहींenda है उदिद्धातू से बना है बेद का आर्थ होता है ज्ञान तो ज्ञान कराने वाली जो हमारे ग्रंत हैं में बेद कहते हैं ज्ञान कराने वाले गरंतों को चाट्रो बेद कहायाता है हमें जो ज्ञान कराने वाले हैं उन्हें हम बेद कहते हैं बेदों की संक्या चार बताएगे आप सब जानते हैं कि बेद कितने हैं चार सबसे पहले रिग वेद यजुर वेद साम वेद और अर्थाव वेद छात्रो प्राचीन सबसे पुराना सबसे पहला जो वेद है वह है रिग वेद कौनसा वेद है दोस्तों रिग वेद हमारा सबसे प्राचीन जो वेद है पहला जो वेद है वो वेद है रिग वेद कित का नाम है रिग वेद रिग वेद हमारा सबसे प्राचीन वेद है सबसे पुराना वेद है रिग वेद रिग कार्थ होता है रिग को पिलस वेद अब तो आप जानगे कि रिग को पिलस वेद बराबर वना रिग वेद संदि आपने पढ़िए वसकल पर सोरी संदिया समाब तो आप जान सकते हैं कि पिल्द सरीधत रिख होता है रिचा तो रिचाओं का पुरे दियान कि रिग होता है रिचा और रिचाकार्थ होता है मंत्र क्या होता है दोस्तों मंत्र रिचा होता है मंत्र तो मंत्रों का ज्यान करानी वाली ग्रंथ को रिग वीद कहते हैं रिग, होता है रिच्या और हुआ कार्थ हुये मंत्र तो रिचाऊं का मंत्रों का ज्ञान कराने वाले विद को हम रिग विद कहते हैं यह अमारा सबसे प्राचीन ग्रंथ है पहला लिखित ग्रंथ है कई बार प्रशनाता है कि प्राचीन रचना कौन से है सबसे पुराना वेद कौन सा है उत्तर है रिग वेद कौन सा है रिग वेद इसके बाद जो वेद आए वो हैं रिग वेद यजुर वेद शाम वेद वेदों की संक्र कितनी होती है चार बेदों में प्राचीन वीद है रिग वीद उसकी वाई यजुर वीद उसकी वाद साम वीद और अंत में है अर्थवों वीद हमारा यह मंत्र लिये गई है रिचाएं नोगा है वह रिचाएं प्राय सभी वेदों अधर नहीं है एक प्रष्ण आता रहता है कि आज़तर आपको जो पांच पध्यांस आते हैं गद्यांस पध्यांस नट्यांस प्रश्ण उत्र छाट्रों आपकी पुस्तक जो आपको पेपर में आएगी मैं आपको एक वार सजेच करता हूं निर्देश देता हूं कि पाठ्य पुस्तक में से जो आपका आएगा वो आएगा गद्यांस पध्यांस और नट्यांस पांच प्रश्ण आपको आते हैं दो गद्यांस दो पध्यांस और एक नट्यांस और उनमें से आपको प्रश्ण उत्तर च्छाट करके लिखने होते हैं कुझे नेचे लिखे हुए प्रश्णों के उत्तर गध्यांस बद्यांस में से देजिए अर्थी की दुष्टी से में नहीं है कि अर्थ आपसे पूष Tali ना आपसे हर्थ पूषता है और ना ही आपसे संस्कित व्याक्या पूशता है आपको जो पूशता है वो यह होता है कि इस जैसे आपको इंगलिस में आते हैं कि इस पहला ग्राप में से नीचे लेखे हुए प्रश्णों के उत्तर देजिए उसी प्रकार से आपको लेकिन पढ़ना भौत तरीकी से समझना है तो हम चलेंगे कि बेत कतिदा की बेदाहा च्तुरह दावती प्रश्न पूद आए की बेदाए कतीदा होती बेद कितने होते हैं साननामानी उनके लिकत उनके नाम भी लिखो तो रिगवेद यतुरी किसे बनाएं देगा और दे को और ऐ मन्तरों का ग्जान कराने वाले करनत को रिगवेद कहते हैं अब अगला हम चालू करते हैं चेजिब कि थोड़ी शी व्याख्या पड़ेंगे पहले में आपको एक ऊड़ीत बदा देता हूं कि क्या दिया हुआ है चात्रों का है कि अस्माकम भारतिय संस्कती मंगल मही अस्ती किताल की पहली लाइन है कि अस्माकम भारतिय संस्कती मंगल मही अस्ती हमारी भारतिय संस्कती चात्रों मंगल मही है मंगल प्रदान करने बाली है क्या होता है दोस्तों मंगला चर्ण करना होता है हम कोई भी हम अगर पहले विद्ध्याले में आते हैं करते हैं तो कोई भी बगवान जो अपना इस्ट होता है तो अपने भगवान के इनुसार मंगला चर्ण करता है इसे में आर्थ को समझा देता हूं मैं हिन्दू हूं तो मैं भगवान भौले भगवान संकर भगवान रामचंद्र भगवान दुर्गामा आदी सभी सरस्वती मा की उपासना करके अपने कार्या को आरंब करता हूँ कोई मुश्लिम है तो अल्ला का नाम लेकर के अपनी कार्या को आरंब करता है इसी प्रकार से सबसे पहले हम लोग अपने कारिया को निर्विगन समापत करनी के लिए मंगलाचन करते हैं मंगला चलंव भागवान का उच्चान करते हैं अतहई अध्यापने सलगन लाम इसली अध्यापन में सलगन गुरुव का अध्यानी तल्ली नहा छात्रां अध्यानमें लिन छात्रों का देगो अध्यापन कराने में लीन गुरुवह का और अध्यान में लीन छात्रों का तो यहां पर कहा है की मंगला चरण कारी मंतरा नाम मंगल प्रदान करने वाले मंतरों के द्वारा घ्ञानाय है क्यान के इसमान के लिए मंगला चन पाठ मंगला चन पाठ को अत्र प्रस्तुत यहां प्रस्तुत किया जा रहा है दोस्तों अभी हमारा पाठ अरंब नहीं हुआ है केवल हमारा पाठ की जो भूमिका है जो मंगला चन वह हमारा कर रहे हैं अभी तो हम यह बता रहे हैं कि मंगला चरण क्यों करते हैं मंगला चरण इसलिए करते हैं कि हमारे कारिया की जो हम कारियारम कर रहे हैं उस कारिया की निर्विग्न दोस्तों निर्विग्न समाप्ति हो जाए निर्विग्न निर्विग्न का आर्थ होता है बिना व यह बिना संकत के बिना कश्ट के बिना बादा के समाप्त हो जाए तो हमारा चतनी है पहला पकूर दोस्तों मैं आपको सम्झा जिता हूं कि रिगवेद से ले आ गया है किसे लिए रिगवेद से इसके लिए मैं आपको एक थोड़ी सी भूमिका वदा देता हूं कि वेटा रिगवेद में रिगवेद प्राचीन वेद है रिगवेद ये प्रश्न कई बार आता हैं आपको एक प्रश्ण आपको आता है उसमें आठ प्रश्ण आते हैं संस्कित साहित का इत्यास में आठ प्रश्ण दिया आते हैं छै प्रश्ण होते हैं एक एक नंबर के और दो प्रश्ण होते हैं दो दो अंक के इस प्रकार से हुए कि अर उन प्रश्णों में जो पूछा जाता है वो यह पाठ है उन पाठों में जो मंगलाचन के उपर दिया हुए जो भूमिका दीवी होती है सोब प्रतीशत उस भूमिका में से पूछा भगवान से आज़ा करता हूँ मैं अपना जो इसमन आपको याद लायता हूँ कि बिगत वर्सों में कैई वर्सों में जो आपका इत्यास आया है वो इन ही पाठों से उपर से जो भूमिका है उसी से आदा आप पिछले वर्स का पेपर उठा के देखो इससे पहले देखो भि जो भूमिका है ना उस भूमिका में से आपको यह आठो प्रश्न मिल जाते हैं आपको पास्वुक में जाने की ज़रूरत नहीं है मैं आपको बारबार पाट पढ़ाऊंगा उच्चान कराऊंगा आप यदी मेरे साथ उनका मनन करते रहेंगे तो मैं आपको विश्वास दिलाता हूं कि कक्षा में ही वो प्रश्णाप को याद हो दो कि आपको यहीं जैसे में पार्ट पढ़ाऊंगा एक वार उसका रिविजन कराऊंगा तो निश्यत ही वह प्रश्ण आपको यहां याद हो ऐसी निश्वर से आसा करता हूं तो पहला जो मंत्र हमारा रिगवेद से ले अगया है तो रिगवेद के बारे में आपको जो महत्वपूर्ण प्रश्ण हैं जो पाठी पुष्टक में से आते हैं जो आपके साहित्य के प्रश्ण में मिलते हैं निश्यती रिगवेद से संबन्दिती प्रश्ण आपको जरूर आएगा दोनका वो क्या है दोस्तों देखो अब रिगवेद के मैं आपको कुछ प्रश्ण बता देता हूं सबसे पहले तो कि बेद सब्द में किस धातू का प्रियोग हो है किस धातू का दोस्तों बिद पूष्टाय काई वार बेद सब्सव उत्पत्ति कस्यदातू होती किस दातू से हुए कस्माद धातू आतू से हुए तो उत्तर हमारा होगा बेद विदह हो ओ गज सब्सक्राइब विदह को परश्टा को सर्व प्राचीन-गरंथ कौन सा है प्राचील बेद हका प्राचील बेद कौन सा है उत्तर है रिग होऊ कि और अपको क्रम से चल रहा हूं कि बेद की उत्पत्य होई फिर मैं ने बताया आपको कि सवसे प्राचील वेद कौन सा है रिक रिगवीद में किसका वर्णन प्राप्यते रिचा प्राप्यनते रिचाओं का वर्णन प्राप्यत होता है दोस्तों आगे चलते हैं कि रिगवीद को कितने भागों में बाटा गया है रिगवीद में कितने मंडल हैं तो रिगवीद को देको दस मंडलों में बाटा गया है चात्रों बहुत महत्मून प्रश्न है कई बार तो आपको पासवगों में दो-दो बार मिल जाएगा कि करिष्ट कितने मंडलेशू विवकते है कर रिगवीद में बाटा हुआ है ज़ेगों बहुत में मंडलों की 100 कितने मंडलों की संख्या कितनी है दोस्तों मंडल मंडल वरावर 10 रिग वीद में मंडलों की संक्या है दोस्तों 10 कितनी संक्या है 10 पूसता है महतूपूर प्रश्न है कि रिग वीद में पहला है मंडल बनावर दश रिगवेद में मंडलों के संक्या कितनी है चात्रों दस पूषता है रिगवेद को कितनी मंडलों में बटा हुआ है पूसरा है की पूस्ताएं कि रिगवेदश्य नाम किम रिगवेद की नवी मंडलों का नाम किया है और tissues, पावमाण मंडलों चंक में बहती महत्तूं अपको बता रहा हूं आप फिगत प्रश्न पत्रों में देख सकते एं थीक है ना तो किताब से किताब से नहीं है कि रिगवीद में कितने मंदल हैं दस और नवी मंदल का नाम क्या है मंधल कई वार पूछे है रिग वीद अस्य न्व मंधल अस्य नाम की देविध की नभी मंदल का नाम क्या है वो दूस्तों वह है पर मंडल कोन साउ बेड़ा पर मान मंडल एगा चलते हैं ये आपकी पुष्टक के वनचाज चलते हैं रिगवीद में कितने अनुवाक हैं क्या है दोस्तों अगला प्रश्न है अनुवाक कितने अनुवाक हैं वह हैं पंचासी ती और थर्थ अनुवाक हैं रिगवीद कती अनुवाक संती कितने अनुवाक है दोस्तों पिच्यासी पंच असी ती बरावर पिच्यासी रिगवीद में अनुवाक हैं पिच्च्यासी और रिगवीद में कितने अध्याय हैं कितने अश्टक हैं तो दोस्तों रिगवीद में अश्टक अश्टक बरावर आठ और अध्याय बरावर चोंशट दोस्तों वीद में आठ अश्टक चोंशट अध्याय हैं आठ अश्टक चोंशट अध्याय अनुवा कितने पिच्च्यपिच्यासी और वीद में जो आपको दिया हुआ है रिगवीद में उपनी सद तो कुल ही कितने उपनी सद हैं अनुवाक हो गया अश्टक हो गया अध्याय हो गया अब हम चलते हैं महतून प्रश्ण की ओर कि कितने हमारे जो उपनी सद है वह चात्रो उपनी सद कितने हमारे उपनी सदों की संख्या बताई गई हैं कुल उपनी सद हैं 108 इतने दोस्तों कुल उपनी सदों की संक्या है 108 बेदों में क्योंकि सबसे प्राचीन वीद हमारा रिगवीद है और रिगवीद यहां ध्यान रखना दोस्तों यह उपनी सदों की संक्या है वह सभी वीदों से मिलकर है कुल उपनी सदों की संक्या कितनी है 108 लेकिन महत्वपूर्ण उपनी सद कितने है है ग्यारा और कुल उपनी सद है 108 नवी मंदल का नाम है पबमान मंदल अनवाँक 85 अश्टक होए acknowledgement अध्याय हुई 64 और कुल वेदों में कुल उपनिशद हुई चात्रों 108 और महत्पून उपनिशद हुई 11 और अगर हम बर्गों की उड़ चलें तो बर्ग हैं 208 कितने बर्ग हैं 208 बर्ग होते हैं और अब एक महत्पून प्रश्ट है कि मंत्र किसे हैं क्या है दोस्तों मंत्रों की संक्या है 10580 रिग वीद में मंत्रों की संक्या कितने हैं 10580 है ठीक है दोस्तों कई पुस्तकों में दो चार पांच का अंतर हो शकता है लेकिन कुछ में कम हैं किसी पुस्तक में दस अजार और पांसो चोहत्र बताए गए हैं ठीक है ना किसी में दस अजार पांसो से कुछ बताए गए हैं लेकिन महत्कून सार की तोर पर जो प्रवानित किया गया है वह है मंत्रों की संक्या दस अजार पांसो असी यह आपकी पुस्तक में ही लिखा हुआ है तो रिख वेदों की संक्या कितनी है दस अजार मंत्रों की संक्या है दस अजार पांसो असी है दोस्तों पूस्ता है कि रिख वेदी कती मंत्रा नाम संक्या भवती रिख वेद में कितने मंत्रों की संक्या होती है कितनी है बिटाओ 10580 अब सुक्त हैं शुक्तों की संख्या कितनी है शुक्तों की है 1028 जो कुल सुक्त हैं महत्पूर्ण सुक्त हैं उन शुक्तों की संख्या है कुल सुक्त की संख्या है 1028 देखो रिगवेद का परचे आपको पूछता है तो देखो एक एक नंबर की जो प्रश्ण है वो यहां से आएंगे और यदि आप से पूछेगा रिगवेद का दो नंबर का प्रश्ण है तो कहां से एक एक नंबर के हमारे प्रश्य मनें व हमारा सबसे Tôi ये कौन साय दोस्तों रिखवेद हमारा शर्षल से अच्छी प्रांचीन वेद है पहला वेद है रिखवेद में अच्छी बता देता हूं दोस्तो 14 चंदों का प्रियोग होगा यह आपको नएज बहो सकते हैं मिल सकते हैं किताब में साइध आपको न मीले Gaming वी ना मिले और साइध आपको कॉलेज में भी पाढ़ने को न मीले चलते हैं कि एसे बोल सकते हैं कि कितने चंदों से बांदा गया है वो कितने चंदे चोधा रिग वीद में 14 चंदों का प्रियूग हूआ है रिग वीद में मंदल कितने है दस और रिग वीद में मंत्रों की संक्या कितने है तस अजार पांसो असी रिख वेद में नभी मंदल का नाम क्या है पभवान मंदलम अनुवाक हैं 85 अश्टक हैं 8 अध्या हैं 64 और सभी वेदों में कुल उपनिसदों की संक्या है एक 108 और महत्पूर्ण उपनिसद कितने हैं 11 लेकिन बरत्मान नई पुस्तकों में आरें 10 दोस्तों कितने आरें 10 एक उपनिसद को और हटा दिया गया है और मानें महत्पूर्ण 10 इस इन्हें 1011 उपनिसदों को याद करने के लिए मैं आपको एक बहुत छोटी सी लाइन ट्र है कि इसा का ब्रहद के प्रसंद मामूनी स्वेच्छा से इत्रा कर काटा है कि देखो बच्चों आज के जमाने में बरत्मान युग में आदुनी कल में बड़े पार्टियां बहुत चल गए जनम दिन की मुबारक वाज सुख कामनाय मनाना बहुत चल गए अब तो बस जनम दिन पर चलो सा बहुत बड़िया पार्टी चलेगी केक काटेंगे और पूरा प्रोग्राम करेंगे तो वही मैं उसी ट्रिक के वाद्यम से आपको समझ के य य सबूपतें कि रहां कि इसर की जनम दिन पर को पार्वी परवी तो इसौइन रिखी गई कि यह जनम दिन पर केंगी काटा जा जाता है और रही depiction होता है बड़ा तो पहां कि इसा काम मीस, आणी के प्रसन मामू ने, कौन थे मामु, मामू आये थे, मामा जी को भोलते मामू, प्रसन मामू ने स्वेश्छा से, अपनी इच्छा से, स्वेश्छा और इत्रा करके काटा, यह क्या могу दोस्तो काटा, इस लाइन में आपको ग्यार pior गया उतनी सद मिल जाएंगे दोस्तो, शो आएगे इस अरजी ने सने मताया था कि उपनी सदों को याद करें का तरीका है कि हम उपनी सदों के पार्टी में और में सदों की इप भगवान ऑव क्या होते भगवान तो इसा का ब्रहद के प्रसंद मामोनि स्वयच्छा से इतरा करके काट है अब देखो इसा इसा से बनता है इसा वास्य उपनी सद दोस्तों इसा से क्या बनता है इसा से बनता है इसा वास्य उपनी सद क्या बनता है दोस्तों इसा से बनता है इसा वास्य उपनी सद इसा का ब्रहाद केक दूसरा है दोस्तों ब्रहाद ब्रहाद होता है ब्रहाद आरण्यक क्या होता है दोस्तों ब्रहाद आरण्यक इसा बाद से उपनी सद इसा का ब्रहाद आरण्यक ब्रहाद केक केक से होता है कि और क्या यानि केन उपनी सद और कठ उपनी सद क्या वानगे दोस्तों केन और कट इसा वास्य उपनी सद ब्रदारण्यक उपनी सद केन उपनी सद कट उपनी सद केक अगला है प्रसन्य मामूनी तो प्रसन्य मामूनी तो प्रसन्य यान वोता है प्रसन्य आरण्यक नीसद प्रसन्य मामूनी छीगे ना मासे मांडुक मूसे मुंड़क एक दोस्तों इत्रना ऎत्री उपनी सद तैसी तैत्री उपनी सद तैसी तैत्री ओट ओगिया balance प्रसंद योग उपनी सद इस प्रकार से कितने हुए ग्यारा महत्वपून हुए वर्तमान समय दस होते हैं ठीक है दोस्तों तो इस प्रकार से एक लाइन है कि इस लाइन को आप याद रखोगे महत्वपून लाइन है दोस्तों कि इसा का मैं लिख देता हूं कि इसा का ब्रहाद के प्रसंद मामूने स्वेच्छा से इत्राकर अब यह लाइस्ट है काटा यह तो हमारे सब्द वैसे हैं एक ट्रिक वनाने के लिए जो कारकों के रूप में आए हैं तो इसा का ब्रहाद के प्रसंद मामूने स्वेच्छा से इत्राकर काटा तो देखो वेटा अपन को देखने एक दो तीन च्यार पांट छे साथ आठ नौ और दस कितने मेट वोके दास देखो इसा से वंताय इसा वाशी उपनीशाद, ब्राद आरण्यक उपनीशाद, केन उपनीशाद, कट उपनीशाद, प्रसन्ना उपनीशाद, और मांडुक उपनीशाद, मुंडक उपनीशाद, स्वेच्छंद योग उपनीशाद, एत्रे उपनीशाद, और तैत्रे उपनीशाद सब्सक्राइब इस प्रकार से आपके कितने उपनिसाद कितने होते हैं कुल कितने होते एक सो आठ अगला पूछता है कि महत्वपूर्ण उपनिसादा नाम संक्या कती महत्वपूर्ण उपनिसादों की संक्या कितनी होती है होती है ग्यारा और ते साम नामानी अपी लिखत उनके नाम भी लिखो तो आपको यह लाइन के माध्यां से आदाएंगे कि इसा का ब्रहाद के प्रसंद मामूनी स्वेच्छा से इत्रा करके काटा जो मारा यह पाठ और उसके नीचे उत्तर भी लिखता जाओंगा केवल अभी हम मौकिक समझ रहें किताब भी उपलावद नहीं है तो आप सब को किताब लेनी है और मुझे भी लेनी है किताब तो इस प्रकार से लिखते हुए हम इसको प्रश्ण उत्तरों को लिखते हुए पढ़ेंगे तो यह 11 उपनी सथ हुए है उपनी सथ ठीक है ना कुल कितने होते हैं 108 महत्पूर्ण कितने हैं 11 इने प्रश्णों में से आज के जो हमने प्रश्ण पढ़े तो चात्रों मैं अतना आपको विश्वाज दिलाता हूं कि एक प्रश्ण सत्परती सत्थ आपको पेपरों में में महत्पूर्ण सत्परत्य में आपको वाज करा इंट प्रश्ण और की संख्या कितनी है शूर सोरक्तों की शंख्या कितनी है मंडल कितनी ंभी मंडल नाम क्या थिक है जोस्तों इस प्रकार आगे चलते हैं कि इसमें कुछ बच्चा नहीं एक कि महत्पून उप्रिशत होगे महत्पून शुक्त होगे मंडल हुई अनुवाग्व के इस प्रकार से आपको एक सुक्ति जरूराए शुक्ति का भावार्त लेको और वो शुक्ति कहीं से आ सकती है पूरी पाठ्टे पुस्तक में से उसके बारे में बताए तो पहला पारता रिगवेद मंगलाचन और उपनोंचण मेदा पहला जो इस लोगा दोस्तों में आपको रिगवेद के बारе में सामानी जानेकारी पूरा अवेद मैत्भवीम प्रश्ड एकिन जब हम साहत्य परेंगे तो एक साहत्य के अंतरगा तिसको में विस्तार से और टंसी आपको ख अगनि देव की प्रात्रां हम एगनि देव की प्रात्रां में कर रहे हिए और आगनि देव की प्रात्रां में बोलते हैं कि यत hindsight थे ho कि यत अंगदासु से त्वम अगनी भद्रम करिश्यामी त्वम सत्यमंगी रहा हे परम परमीश्वर अगनी देवा छात्रुग आए कि लेका को चाहिए रिसी बोलो चाहिए लेका को बोलो वो प्राष्णा करते हुए कहते हैं कि ही परम पिता परमीश्वर यत अंगदासु से कि जो आप इस हवन में अगनी देव में जो शमर्पित कर रहे हो यजमान वो हमारे यजमान को प्राप्त हूब कि यह का है दोस्तों कहा कि है परम परता परमेश्वर टाकी पर सिदी हम अपने तो कहते हैं कि कि है यह अगनी देव जो ब्रह्मन आपके हवन में आगुती दे रहा है उस आगुती देने वाले यज्मान के लिए कल्यान कारी कल्यान हो शुब हो कल्यान कारी फल प्राप्त हो वे हैं अगनी देव अंगार रिशी के पुत्र अगनी देव उसका फल क्या है कल्यान के रूप में प्राप्त हो अगनिदेव तुम सत्य हो अंगार अंगी रह अंगी रह होता है अंगार इसी को जर्म देने वाले अगनिदेव तुम सत्य हो तुम क्या अवड़ा शत्य बेदों का पाठ है कि जो हवन में दान करने वाले हैं हवन अपन करते हैं कोई ले कारी कारे करते हैं तो आयूते का कल्यान हो और उसका फल हमें भी प्राप्त होगे है अंगार इसी को जर्म देने वाले अग्निदेव सत्य ओ तुम क्या हो शत्य हो तो यहां पर अगनी देव की प्रात्ना करते हुए का है कि है अगनी देव जो तुम्हारे लिए आहूती देते हो तुम्हारे हवन में जो कल्यान स्वरूप आहूती प्रदान करते हैं उन्हीं यजिमानों के लिए कल्यान प्राप्त हो क्लियारकारी फल पशक को ओशक का फल हमें भी प्राप्त हों तुम सत्त का मतलब सा इस एज़्ध का जब तक एस रष्ट ये हैं तब तक आप am interacted ौँ इसते रहने बाले दोस्तों पहले इस लोग कार्दुआ आइस पाथ में पांच पहें और पहले इस लोग बोल चाहिए मंत्र बोलो पहले मंत्र का अर्थ है कि पहले मैंने मंत्र पड़ा यद अंगीराद आसुसी तुएम अगने भत्रम करिश्यामी तुएम सत्याम अंगी रहा है यहे अगनी देव इस हवन में आउती देने वाले यजमान को कल्यान का रिफल प्राप्त हो वे अंगार इसी पोजन देने वाले अगन देव तुम शत् करते हो इस पहले स्लोक में दोस्तों कल्यान की कामना की गई है अगनी देव से यजमान की कल्यान की प्रार्थना की गई है दोस्तों इसका भावार्थ हुआ कि इस पहले मंत्र के द्वारा हमें अगनी देव से प्रार्थना करते हुए कल्यान की कामना की है कि इसका फल यज जमान को प्राप्त हो उसका कल्यान हो ठीक है आज इस पहले इस लोग काम ने अध्यापन किया कल पुने इस कक्षा को फिर आरम बढ़ाएं करेंगे आगे आपसे निवीदन है बारवार कि आप अपनी पाट्टे पुस्तक को खोल करके अपने सामने रखें में एक एक लाइन को या तो लिख करके या मुझवाने बोलते जाओंगा और अपका उसकार्थ आप करते हुए समझते हुए जाए इसके लिए धन्यवाद चात्रों कल पुने पिर आए